नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ संगीता। रामनगर में जहां एक और पिछले कई दिनों से नशेड़ियों के आतंक से जनता परेशान है, तो वहीं लगातार चोरी की घटनाओं को लेकर भी चोर पुलिस को चुनौती देकर पुलिस के सुरक्षा दावों की पोल खोल रहे हैं। आपको बता दें कि बीती रात अज्ञात चोरों ने नगर के मुख्य बाजार में एक नमक व्यापारी की दुकान के बाहर रखे टाटा कंपनी के 10 नमक के कट्टे चोरी करते हुए पुलिस की रात्रि गश्त पर कई सवाल खड़े कर दिए हैं। इस दौरान कोसी रोड निवासी राहुल अग्रवाल ने बताया कि बीती रात अज्ञात चोर द्वारा उनकी दुकान के बाहर टाटा कंपनी के 10 कट्टे नमक के चोरी कर लिए गए और घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। व्यापारी ने बताया कि चोर द्वारा नमक के कट्टे नगर पालिका की कूड़ा गाड़ी में ले जाए जा रहे हैं, तो वहीं व्यापारी ने आरोप लगाते हुए कहा कि पुलिस की गश्त न होने के कारण बाजार में इस प्रकार की घटनाएं होना आम बात हो गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि लगातार इस प्रकार की घटना घटने से अब व्यापारी में भी रोष बढ़ गया है। वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस भी जांच में जुट गई है।
चोरी का मामला है आपकी दुकान में, क्या है पूरा मामला?
कल रात लगभग तीन बजे वीडियो के अनुसार लग रहा है कि एक व्यक्ति दस कट्टे नमक टाटा के हमारी दुकान से उठाकर ले जाता हुआ साफ साफ दिख रहा है, उसका चेहरा भी साफ दिख रहा है, जिसकी हमने तहरीर दे दी है। दस कट्टे नमक नगर पालिका की कूड़ा गाड़ी, उस उसमें साफ साफ लिखा हुआ नगर पालिका रामनगर में लेता लेके जाता हुआ दिख रहा है। वो तहरीर हमने थाने में यहाँ दे दी है। अब कार्रवाई की इंतज़ार है इस बात का कि कब तक कार्रवाई इस पर होती है। इसमें सात सौ बीस रुपये का कट्टा उसका होलसेल का रेट होता है, सात हज़ार दो सौ रुपये करीब का हो गया। बहुत दिनों से देखा जा रहा है कि छुटपुट घटनाएं बहुत दिनों से चल रही हैं हमारे मोहल्ले में। मोहल्ले में क्या पूरे शहर के अंदर एक तो गश्त नहीं हो पा रही रात को आजकल बिल्कुल भी, किसी भी प्रकार का कोई मूवमेंट नहीं है किसी भी प्रशासनिक अधिकारी का या किसी भी चीज़ का। लोग लोगों में नशे की आदत बढ़ती जा रही है, तो उस वजह से भी हमें लगता है कि कुछ ऐसा इस तरफ को लोग चल रहे होंगे।
रामनगर में लगातार जिस प्रकार जहां एक और नशेड़ियों का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है, तो वहीं नशेड़ियों के आतंक के कारण चोरी की घटनाएं भी लगातार बढ़ रही हैं। अभी तक आप लोगों ने सुना होगा कि घरों में चोरी होने के साथ ही लोगों का सामान व बाइक चोरी की घटनाएं होना आम बात हो गई। तो अब आपको बता दें कि रामनगर में एक नया मामला आया है कि अब चोरों ने नमक चोरी करना भी शुरू कर दिया है। यह मामला पूरी तरह शहर में चर्चा का विषय बना हुआ है। रामनगर कोसी रोड के व्यापारी राहुल अग्रवाल ने बताया कि बीती रात अज्ञात चोरों द्वारा उनकी दुकान के बाहर रखे टाटा नमक के दस कट्टे चोरी हो गए, जो करीब सात हज़ार रुपये से अधिक के हैं। और उन्होंने यह भी बताया कि जो चोर सीसीटीवी कैमरे में नमक चोरी करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो जो जिस वाहन में वो नमक चोरी करते हुए ले जा रहा है, तो उन्होंने बताया कि नगर पालिका रामनगर उसमें लिखा हुआ है, नगर पालिका की कूड़ा गाड़ी का रिक्शा है। और उन्होंने बताया कि जिस प्रकार ये चोरी हो रही है, पूर्व में भी इस प्रकार की कई चोरी हो चुकी हैं। और उन्होंने बताया कि इस मामले में रामनगर कोतवाली पुलिस को तहरीर उनके द्वारा दे दी गई है और सीसीटीवी कैमरे की फुटेज भी दे दी गई है। पुलिस द्वारा मामले की जांच की जा रही है, लेकिन नमक चोरी की जो ये घटना का मामला हुआ है उसको लेकर रामनगर में चर्चा बनी हुई है। रामनगर से राजीव अग्रवाल के साथ कैमरामैन बंटी अरोड़ा, JJN News.
ये रिपोर्ट तैयार की है आपके लिए हमारे संवाददाता राजीव अग्रवाल ने। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे JJN News के साथ। धन्यवाद।